वर्ल्ड कप से पहले रोहित ने धोनी से सलाह। धोनी ने सुनाए गंभीर की पारी का किस्सा, गिनाई तीन कमियाँ। पाकिस्तान की प्लानिंग, पहले ओवर में रोहित राहुल को करेंगे टारगेट, एक खिलाड़ी इस मिशन पर लगाया। सुपर ओवर के बाद आई बॉल आउट की बारी, तो रोहित भी कर सकते हैं बॉलिंग, धोनी वाला लगाएँगे दिमाग। टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा इन दिनों प्रैक्टिस से ज़्यादा सलाह लेने की व्यस्त हैं, क्योंकि बीते कुछ दिनों में उस पर कई सवाल उठे, लेकिन वो वर्ल्ड कप में ऐसी कोई गलती नहीं करना चाहते। रोहित जब फील्ड पर गुस्सा करते हैं तो धोनी उन्हें शांत रहने की सलाह देते हैं। और खबर है, भारत पाकिस्तान मुकाबले से पहले रोहित ने धोनी से बातचीत की है। उनके बीच क्या बातचीत हुई होगी, उनका किस्सा आपको सुनाते हैं। रोहित शर्मा, माही भाई, हमें आपके कोई टिप्स की ज़रूरत है। महेंद्र सिंह धोनी, मैं हमेशा टीम के साथ खड़ा हूँ और यह बिस्किट भी तो लॉन्च कर दिया, जीतोगे भाई। रोहित शर्मा, मैं भी उस टीम में था, लेकिन कुछ टिप्स दीजिए ताकि 2007 वाला इतिहास दोहरा सकूँ। महेंद्र सिंह धोनी, देखो विराट राहुल और कार्तिक फॉर्म में है, तुम्हारे पास सूर्या जैसे नंबर चार पर खेलने वाला धाकड़ बल्लेबाज है। तुम भी कभी चार नंबर पर खेले करते थे, लेकिन मैं तुम्हें ओपनिंग में ले आया था। लेकिन अभी कुछ बदलाव मत करना, फील्ड पर गुस्सा मत करना, बस ये देखना अगर गलती हुई तो कैसे हुई। रोहित शर्मा, जी माही भाई। महेंद्र सिंह धोनी, बैटिंग ऑर्डर ठीक है, शमी भी फॉर्म में है, अश्विन हर्षल पटेल के अलावा पांड्या का इस्तेमाल ठीक वैसे ही करना जैसे ज़रूरत पड़ने पर करता था। रोहित शर्मा, हाँ माही भाई, मैं कोशिश करूंगा इस बार कोई फैसला ना लूँ। महेंद्र सिंह धोनी, तुम याद होगा वर्ल्ड कप 2011 के फाइनल में गंभीर ने कैसे संतानवे रन की पारी खेली थी। सभी बल्लेबाज का ये सलाह दो, शुरू शुरू में रन कम बनाओ लेकिन टिक कर खेलो, आते ही हवाई शॉट मत लगाओ, थोड़ा रुको, पिच बॉल को समझो और फिर खेलो। रोहित शर्मा, thank you my भाई। दरअसल रोहित शर्मा पाकिस्तान के खिलाफ शॉट लगाया था, जिस तरह आक्रामक खेले थे वह तरीका वर्ल्ड कप में भारी पड़ सकता है, इसलिए धोनी ने उसे गंभीर की पारी के बारे में सलाह दी थी। आमतौर पर धोनी किसी को सलाह नहीं देते, बयानबाजी से डरते हैं, लेकिन बात है वर्ल्ड कप की। और यह बिस्किट लॉन्च करते समय खुद धोनी ने कहा था कि मैं हमेशा टीम के लिए खड़ा हूँ, इसलिए कहा जा रहा है रोहित ने धोनी की कई ऐसे टिप्स दिए जिसे वो मैच के वक्त लागू करेंगे। वर्ल्ड के सेमीफाइनल में भारत और पाकिस्तान की टीम भिड़ी तो सुपर ओवर के बाद भी मैच ड्राई हो सकता है। आखिरकार बॉल आउट की बारी आई, जिसमें धोनी ने बॉलर से कम और बैट्समैन और ऑलराउंडर से ज़्यादा गेंद फेंकवाई और बॉल आउट में भारत जीत गया। अगर वर्ल्ड कप में ऐसी बारी आई तो हो सकता है रोहित शर्मा खुद गेंदबाजी करने उतरे, क्योंकि उनके बचपन के को रोहित के गेंद में जादू है। वो बल्लेबाज तो बाद में बना, पहले शानदार गेंदबाज ही था। हालांकि तेईस अक्टूबर को मुकाबले में इंडिया के लिए दिक्कत की बात यह है कि केएल राहुल पर आने वाले बॉल ढंग से नहीं खेल पाते। पाकिस्तान पहला ओवर शाहीन अफरीदी को देकर राहुल को आउट करेंगे। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के शाहीन शाह अफरीदी में खतरनाक बॉलर साबित हुए थे और पाकिस्तान ने भारत को 10 विकेट से हरा दिया था। रोहित शर्मा फुल शॉट के मास्टर है। उसके बैटिंग स्टाइल की पाकिस्तान बहुत गौर से देख रहे हैं। कुछ दिनों पहले रमीज राजा ने कहा था, पिछले वर्ल्ड कप में मैंने कि बाबर आजम को सलाह दी थी, इनको 100 की स्पीड में इन स्विंग यॉर्कर फेंकवाओ और शॉर्ट लेग में खिलाड़ी रखो और यह तरकीब काम आई। रोहित बगैर खाता खोले आउट हो गए थे। हालाँकि रोहित भी इस बात को जानते हैं कि पाकिस्तान का गेम प्लान इस बार बदला होगा, इसलिए मैच के अलावा प्लानिंग से ज़्यादा सलाह पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं।